आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ शीर खुरमा की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में तो ये बहुत ही डिलीशियस और अमेजिंग है। तो चलिए बिना देरी करते हुए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
शीर खुरमा बनाने के लिए गैस पे मैंने पैन रख दिया है। अब हम इसमें 1 टेबल स्पून घी डालेंगे। साथ में यहाँ पे हमने कुछ बादाम और काजू लिया है। काजू और बादाम को हम रोस्ट कर लेंगे। किशमिश और Pista को हम रोस्ट नहीं करेंगे। दोनों चीज़ों को लो फ्लेम पे आप रोस्ट कर लें। और ये लीजिए, काजू और बादाम रोस्ट हो चुकी है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। सेम पैन में हम हाफ टेबल स्पून घी डाल देंगे। अब यहाँ पे हमने 1 कप पतली वाली सेवई ली है। इसे हम लो फ्लेम पे भूनते जाएंगे। इसे भुनने में 4 से 5 मिनट लग जाएंगे। सेवई को ना आप लो फ्लेम पे ही भुने, हाई फ्लेम पे ना भुने, नहीं तो सेवई जो है ना वो जल जाएगी। ये आप देख सकते हैं सेवई हमारी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे साइड करते हैं। सेम पैन में यहाँ पे हमने 1 लीटर फुल क्रीम दूध ले लिया है। यहाँ पे मैंने उबले हुए दूध का इस्तेमाल किया है। अब दूध में उबाल आने देते हैं और ये लीजिए दूध में उबाल आ चुकी है। अब हमने यहाँ पे 1/3 cup चीनी इसमें डाल दिया है। चीनी डालने के बाद दूध में अच्छे से आप मिक्स कर दें और घुलने का वेट करें। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करके रखा हुआ था ना, इसमें हम इस टाइम पे डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद अच्छे से आप चलाते हुए इसे मिक्स करते हुए 3 से 4 मिनट आप इसे पका लें। उसके बाद यहाँ पे हमने 15 से 20 किशमिश इसमें डाल दिया है। किशमिश डालने के बाद हम इसे 1 से 2 मिनट और हम इसे पका लेंगे। ये देखिए, अब हम इसमें ऐड करेंगे भुने हुए सेवई। सेवई डालने के बाद आप इसे अच्छे से दूध में मिक्स कर दें। उसके बाद इसे 3 से 4 मिनट चलाते हुए आप इसे पका लें। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं 3 से 4 मिनट हमने सेवई को अच्छे से पका लिया है। ये आप देख सकते हैं कलर भी बहुत ही अच्छी आई है। ये देखिए, इस तरीके से बनाएंगे ना तो सेवई जो है ना बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं शीर खुरमा बन के बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद एक से दो मिनट हम इसे और पका लेंगे। ये आप देख सकते हैं शीर खुरमा कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। अब चलते हैं सर्व करने की प्रोसेस पे। और ये लीजिए शीर खुरमा बन के बिल्कुल तैयार है। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बना करके ट्राई कर सकते हैं। ये आपके फैमिली फ्रेंड को बहुत ही पसंद आएगी। अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी पिस्ता की गार्निश कर देते हैं ताकि देखने में ना ये और भी अच्छी लगे। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बना करके ट्राई कर सकते हैं। अब आपको कुछ मीठा खाने को दिल करे तो आप इस तरीके से शीर खुरमा बना करके ट्राई कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.